दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं ICC T twenty qualifier Africa T twenty series की जो ये मुकाबला होने वाला है दोस्तों KEN vs UGA के दरमियान में। दोस्तों इस वीडियो के अंदर इस मैच का पूरी डिटेल से हम लोग बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये मैच कौन से ग्राउंड पे होगा दोस्तों, यहाँ का पिच रिपोर्ट क्या रहने वाला है, कौन से बल्लेबाज का क्या बैटिंग ऑर्डर रहने वाला है दोस्तों, और अपने टी ट्वेंटी फॉर्मेट में कितने मैचेस खेले अपने करियर में और क्या स्कोर रहा है दोस्तों, क्या स्ट्राइक रेट से खेलते हैं अपने करियर में खेले हैं। यहाँ पे सारे प्लेयर्स का मैं आपको रिकॉर्ड दूंगा दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्मेट के, चाहे वो ऑलराउंडर सेक्शन में जो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हो, चाहे आप यहाँ पे दोस्तों जो चार ओवर तक गेंदबाजी करेंगे उनका भी स्टेट्स हो, कैप्टनसी के लिए किसको लेना सही रहेगा, वाइस कैप्टनसी के लिए किसे आप ट्राई कर सकते हैं, सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको इस वीडियो के अंदर देने वाला हूँ। बस आपको क्या करना है दोस्तों, इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक वॉच करना है ताकि इस वीडियो के अंदर जितने भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है सारे आपको मिल पाए और आप एक बेहतरीन टीम बना पाओ। लेकिन भाइयों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं और हमारे टेलीग्राम ग्रुप को अभी तक ज्वाइन नहीं कराए दोस्तों, तो इस मैच का अगर आप फाइनल टीम पाना चाहते हैं दोस्तों तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना, जो इस वीडियो के नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स पहला कमेंट में लिंक मिल जाएगा, तो जल्दी से क्लिक करके आप लोग ज्वाइन कर लें। बाकी चलिए हम लोग यहाँ का पिच के बारे में बात करते हैं दोस्तों। ये जो पिच है ना, ये the integrate पॉलिटे यहाँ पे पॉलिटेक्निक रजिस्ट्रल सेंटर पिच में ये मुकाबला होगा दोस्तों। यहाँ का अगर आप पिच देखोगे ना, the integrated polytechnic regional centre pitch, जो ये जो ग्राउंड है यहाँ बॉलिंग फ्रेंडली पिच रहा है दोस्तों, बॉलर्स को सपोर्ट देखने को मिला है इस ग्राउंड पे और खास करके पेसर्स ने काफ़ी कमाल के प्रदर्शन किए हैं लास्ट कुछ मैचेस की अगर बात करेंगे तो उसके रिकॉर्ड के बेसिस पे अगर बात करेंगे तो। बाकी फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर देखा जाए तो दोस्तों यहाँ पे 100 रन के आसपास फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर देखने को मिल सकता है, तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना, लो स्कोरिंग पिच है, बॉलर्स को सपोर्ट देखने को मिलेगा, तो ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। बाकी अगर KEN की टीम की बात करते हैं दोस्तों, KEN के टीम की तरफ से आपको विकेट कीपिंग में आपको यहाँ पे इरफान करीम खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि लेफ्ट हैंड बैटिंग करेंगे, ऑफ स्पिनर बॉलर है दोस्तों। अपने करियर में 58 मैचेस खेले टी ट्वेंटी फॉर्मेट का, जिसमें से ग्यारह सौ इकहत्तर रन स्कोर कराया दोस्तों, 100 के पार इनका स्ट्राइक रेट रहता है। देखो बल्लेबाज काफ़ी बेहतरीन है, इनको अपने टीम में ले सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर बात करोगे रकीब पटेल के बारे में दोस्तों, ये भी राइट हैंड बैटिंग करते हैं, एटी मैचेस खेले हैं, पंद्रह सौ बहत्तर रन स्कोर कराया दोस्तों, इकतीस विकेट निकाले भी हैं। देखो दोनों के दोनों ने आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे, फिर भी इनको काफी कम लोग ट्राई कर रहे हैं। इसके पीछे जो रीजन है, ये रिकॉर्ड थोड़ा सा पुराना है और इनके खेलने के कम चांसेस है, तो इस बात का थोड़ा सा आप यहाँ पे ध्यान रखना कि अगर ये खेलेंगे तो अच्छे खिलाड़ी है, बॉलिंग कुछ हद तक बॉलिंग करते हुए आपको दिखेंगे, तो इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना होगा। लाइनअप के बाद जो यहाँ पे टीम आएगा दोस्तों हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, वो फाइनल टीम रहेगा। बाकी आप इस खिलाड़ी को ले सकते हैं, अगर अभी ड्रॉप करते हो तो याद रखना लाइनअप में अगर आप रहेंगे तो ले सकते हैं। फिलहाल यहाँ पे इरफान करीम को लेते हुए चलेंगे। देखो बैटिंग की बात करते हैं तो कॉलिन्स आपको खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि राइट हैंड बैटिंग करेंगे, लेग स्पिनर है, 97 मैचेस खेले हैं, उन्नीस सौ बत्तीस रन स्कोर कराया अपने करियर में और सैंतालीस विकेट अपने नाम भी किए हैं। स्ट्राइक रेट की बात करेंगे तो एक सौ चौदह के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। अच्छे बल्लेबाज है, इनको अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं, टॉप ऑर्डर पे खेलते हुए दिखेंगे। गुरदीप सिंह की बात करते हैं तो 19 मैचेस खेले दोस्तों, टू नाइनटी two thirty seven run score करा है, दो विकेट निकाले। देखो बॉलिंग कम करेंगे लेकिन बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे, इस बात का थोड़ा ध्यान रखना। एलेक्स की बात करेंगे दोस्तों, यहाँ पे अगर आप देखेंगे 79 मैचेस खेले हैं, तेरह सौ चौहत्तर रन स्कोर करा, 120 के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है। सिर्फ और सिर्फ बल्लेबाजी करेंगे, अच्छे बल्लेबाज है और आप इनको एज ए बैट्समैन ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर की बात करते हैं जो सेम खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि 78 मैचेस खेले टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, 292 रन स्कोर करा है दोस्तों, यहाँ पे पचासी विकेट निकाले भी हैं। तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों करते हुए दिखेंगे, अच्छे खिलाड़ी है, ट्राई कर सकते हो। सुखदीप सिंह की बात करते हैं, तीन मैच खेला है, चौबीस रन स्कोर करा है, दो विकेट निकाला, इनका स्टेट्स मुझे कुछ खास नहीं लग रहा है। इमानुअल की बात करेंगे तो सोलह मैचेस खेले हैं, चौदह रन स्कोर करा है दोस्तों, तेरह विकेट निकाले हैं। बॉलर्स में से अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे 54 मैचेस खेले हैं, 53 रन स्कोर कराए और 48 विकेट निकाले भी हैं। टीम के मेन गेंदबाज है, कंप्लीट चार ओवर तक गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, तो इनको आप एज ए बॉलर सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे गए नेमिया के बारे में 77 मैचेस खेले हैं, 569 रन स्कोर कराया दोस्तों, इकहत्तर विकेट निकाल भी। देखो बॉलिंग से तो मुझे इनका काफ़ी बेहतरीन रिकॉर्ड लग रहा है और उतनी ही बेहतरीन बल्लेबाजी भी कराया है, इस बात का ध्यान रखना। इनको लेते हुए चलेंगे, अच्छे प्लेयर है दोस्तों। बाकी अगर आप देखेंगे पेडर के बारे में तो सात मैच खेले हैं, दो रन स्कोर करा है, आठ विकेट निकाले हैं। थोड़ा इनका रिकॉर्ड देखोगे तो कम है और एक्सपीरियंस भी थोड़ा कम है, तो इनको भी अब चाहे तो ड्रॉप कर सकते हैं। विराज पटेल जो कि यहाँ पाँच मैच खेले, चार विकेट निकाला है, तो इन दोनों को फिलहाल हम लोग ड्रॉप करते हुए चलेंगे। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं ये के ई एन का दोस्तों सारे खिलाड़ियों का करियर रिजल्ट है, आप देख सकते हैं। बाकी इसमें अगर कोई भी मिसिंग रहता है, कोई अगर नए खिलाड़ी खेलेंगे तो मैं उनका भी स्टेट्स टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड कर दूंगा लाइनअप के बाद। बाकी अगर आप सेकंड टीम की बात करेंगे यू जी ए की टीम के बारे में, विकेट कीपर में आपको फरीद खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि दोस्तों यहाँ पे राइट हैंड बैटिंग करेंगे, बीस मैचेस खेले, तैंतालीस रन को स्कोर कराए। देखो विकेट कीपर में आपको ज़्यादा सोचना नहीं है, यू जी ए का स्टेट्स यहाँ पे कुछ खास नहीं विकेट कीपर में, इन दोनों का बेटर है फिलहाल, तो इनको ट्राई करेंगे लाइनअप में, अगर ये रहेंगे तो फिर हमारा टीम चेंज होगा दोस्तों। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना, इसलिए मैं कहता हूं कि टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना। साउथ इस्लाम की बात करते हैं तो चौदह मैचेस खेले हैं, चार सौ छह रन स्कोर कराया दोस्तों, एक सौ दस के आसपास इनका स्ट्राइक रेट रहता है, तो बल्लेबाजी इनका बेहतरीन है और ए, मतलब एज ए बैट्समैन आप इनको ट्राई कर सकते हैं। शिमोन की बात करेंगे, देखो दस मैचेस खेले हैं, three hundred twenty nine run score कराया, थोड़ा कम एक्सपीरियंस, मतलब ज़्यादा मैचेस टी ट्वेंटी फॉर्मेट में खेला नहीं है जो रिकॉर्ड में दर्ज हो। बाकी रौनक पटेल की बात करेंगे, तेरह मैच खेला है, दो सौ ग्यारह रन स्कोर कराया, इनको भी ड्रॉप करते हुए चलेंगे। कि यहाँ पे बात करेंगे कैनेथ के बारे में दोस्तों, तो ये देखो चौदह मैचेस खेले हैं, एक सौ चौवन रन स्कोर कराया, मुझे इनका स्कोर भी कुछ खास नहीं लग रहा है। तो देखो बैटिंग में ज़्यादा इस टीम से ध्यान देना नहीं आपको, बैटिंग अगर आप स्ट्रॉन्ग देखोगे तो यहाँ पे आपको के ई एन का ही बैटिंग स्ट्रॉन्ग आपको नजर आएगा, तो आप इस टीम से अगर आप चाहें तो बैट्समैन में से ज़्यादा खिलाड़ियों को ले सकते हैं। बाकी ऑलराउंडर में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे रिजात अली शाह खेलते हुए नजर आएंगे, जो कि सैंतीस यहाँ पे ट्वेंटी थ्री मैचेस खेले हैं, और 457 रन स्कोर करा है, 15 विकेट निकाले भी हैं। तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी इनका बेहतरीन रहता है। दिनेश की बात करते हैं तो 25 मैच खेला है, two, two hundred ninety run score करा है दोस्तों, सैंतीस विकेट निकाल भी हैं। तो बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों इनका काफ़ी शानदार है। फ्रैंक की बात करेंगे तो 18 मैच में एक सौ छिहत्तर रन स्कोर करा है और 13 विकेट निकाले भी है। बॉलर्स में से अगर आप देखोगे तो फ्रैंक खेलते हुए नजर आएंगे, 39 मैचेस खेले हैं, 258 रन स्कोर करा है, 31 विकेट निकाले भी है। बल्लेबाजी और गेंदबाजी दोनों ही इनका बेहतरीन रहता है। हेनरी की बात करते हैं, 37 मैचेस खेले हैं, 36 रन स्कोर करते हुए 25 विकेट निकाले हैं। बॉलर्स ये भी कंप्लीट ओवर बॉलिंग करेंगे दोस्तों। बाकी अगर आप देखोगे दोस्तों मोजिया के बारे में दोस्तों तो इनका स्टेट्स आप देख लो, 36 मैच में 23 विकेट निकाले हैं और 325 रन स्कोर भी करा है। बाकी इन दोनों का स्टेट्स देखोगे तो उतना कुछ खास है नहीं, उतने मतलब एक्सपीरियंस है नहीं। रिजल्ट को ड्रॉप करेंगे। बिलाल हुसैन थोड़ा सा ठीक ठाक है, यहाँ पे 13 मैच खेले हैं, सोलह रन स्कोर, सोलह विकेट निकाले भी हैं, 38 रन स्कोर भी करा है दोस्तों। तो इस बात का थोड़ा ध्यान रखना, मेरे हिसाब से अगर आप चाहें तो जीएल में आप इनको ले सकते हैं। तो देखो यहाँ पे जो डिटेल्स मैंने आपको बताया दोनों ही टीमों का, सारे टी ट्वेंटी फॉर्मेट का करियर रिजल्ट है और मैं इस बात को इसलिए मैंने बताया क्योंकि टी ट्वेंटी का ही मैच ये होने वाला है दोस्तों। तो बाकी ये आप डिटेल्स देख लो। लाइनअप में अगर कोई आउट रहता है, मतलब कोई अगर नई खिलाड़ी इन होते हैं तो मैं उनका स्टेट्स टेलीग्राम ग्रुप में दे दूंगा। साथ ही साथ इस मैच का प्लेइंग इलेवन और टॉस का अपडेट हमारे टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दिया जाएगा, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। बाकी भाई जिसने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं करा है तो लाइक और सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करना। शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपर से, जो आज आपके लिए सबसे बेस्ट रहने वाले हैं आए करीम। मैंने पहले कहा था कि इनको ट्राई करेंगे। देखो यहाँ पे आर पटेल की बात करेंगे ना, अगर ये खेलते हैं तो याद रखना इनका भी एक्सपीरियंस बहुत ही शानदार है। बाकी यू जी ए के मतलब जो विकेट कीपर में उतना कुछ खास खिलाड़ी है नहीं, तो इनको ड्रॉप करते हुए चलो। फिलहाल यहाँ पे आए यहाँ पे करीम को ट्राई यहाँ पे ट्राई करेंगे दोस्तों। आर पटेल अगर खेलते हैं तो फिर आपको टीम अपडेट कर दिया जाएगा दोस्तों। बैटिंग की बात करते हैं तो तीन बैट्समैन को हमने ट्राई कर रखा है। यहाँ पे के एन के टीम की तरफ से इनका स्टेट्स काफ़ी शानदार है, करियर रिजल्ट मुझे काफ़ी बेटर लग रहा है, इस वजह से मैं वाइस कैप्टनसी के लिए भी ट्राई करूंगा। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे दोस्तों एस को मैं ट्राई करूंगा। एस आई जो कि यहाँ पे यू जी ए के टीम की तरफ से बैटिंग बहुत ही शानदार कर रहे हैं और एक्सपीरियंस भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी बेहतरीन है। मैं इनको ट्राई कर रहा हूँ, इनका सिलेक्शन भले कम है लेकिन दोस्तों याद रखना मैं और यहाँ पे जो बॉलिंग में है ना, मैंने तीन इंपॉर्टेंट बॉलर को ट्राई कर रखा है दोस्तों यू जी ए के टीम की तरफ से। इस वजह से मुझे मतलब यहाँ पे सात खिलाड़ी यू जी ए के ऑलरेडी मैंने ले रखा है। इस वजह से अगर आप देखेंगे तो मैं यहाँ पे इनको ट्राई नहीं कर पा रहा हूँ एस इस्लाम, लेकिन ये अच्छे बल्लेबाज है याद रखना। अगर लाइनअप में अगर ये बॉलर यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जो मैंने खिलाड़ी को ट्राई कर रखा है यहाँ पे देख सकते हैं ये अच्छे गेंदबाज है, कंप्लीट ओवर बॉलिंग करेंगे और इनको अगर ये नहीं खेलते तो फिर आपको टीम अपडेट कर दिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे एस इस्लाम का उतना भी मुझे बेटर नहीं लग रहा है, हालांकि इनका भी टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी एक्सपीरियंस है, तो मैं इस वजह से इनको अपने टीम में ट्राई कर रहा हूँ। जी सिंह को आप जीएल में ले सकते हैं, अगर आप चाहें तो एस इस्लाम के जीएल के साथ जा सकते हैं, मतलब एस इस्लाम को अगर आप लेना चाहते हो तो।
बाकी यहाँ पे ऑलराउंडर की बात करेंगे तो तीनों ऑलराउंडर को हमने ट्राई कर रखा है। के एन के टीम की तरफ से ये बैटिंग बॉलिंग दोनों कर रहे हैं। आर यहाँ पे आर अली शाह जो है गाइस, ये भी बैटिंग और बॉलिंग दोनों करते हुए आपको नजर आएंगे दोस्तों। ये भी टीम के बहुत ही शानदार बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। टीम का टॉप ऑर्डर का बैट्समैन है, गेंदबाजी भी कंप्लीट ओवर करते हुए दिखेंगे। बाकी का स्टेट्स कुछ खास है नहीं तो मैं ड्रॉप करते हुए चल रहा हूँ। बॉलिंग की बात करेंगे तो मैंने चार बॉलर को ले रखा है, ये भी टीम के मेन गेंदबाज है। के एन के टीम की तरफ से दोनों के दोनों चार चार ओवर गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे। UGA के टीम की तरफ से ये भी टीम के काफी बढ़िया बॉलर्स है, तो इस वजह से मैं ट्राई कर रहा हूं। और एक्सपीरियंस भी काफी शानदार है। स्टेट्स मैंने आपको क्लीन तरीके से बताया ऑलरेडी, और स्टेट्स बताते वक्त मैंने लेने के लिए कहा था। बाकी दोस्तों अगर कैप्टनसी की बात करेंगे तो कैप्टनसी के लिए मैं इनको अपने टीम में ट्राई करूंगा, जो कि स्टार्टिंग में बताया था कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए दोनों बेस्ट हैं। आर अलीसा को मैं वाइस कैप्टनसी के लिए ले रहा हूं। देखो आपके पास चॉइस, अगर आप चाहें तो यहाँ पे दोस्तों इनको ले सकते हैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए। स्टेट्स आपने भी देखा है, हो सकता है कि फाइनल टीम पे मैं अपडेट करूंगा तो इनको अपनी टीम में ट्राई करूं। तो दोस्तों फाइनल टीम के लिए हमारे टेलीग्राम ग्रुप को मिस मत करना, इस टीम को फिलहाल आप सेव करके रख लो। बाकी मिलते हैं भाइयों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।